नमस्कार, मैं हूँ कविता। बसंत पंचमी की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। बसंत पंचमी पर माता सरस्वती को पीली मिठाई या पीले मीठे चावल का भोग लगाया जाता है। आज हम पीले मीठे चावल बनाएँगे। इस recipe को बनाने के लिए हमने लिए हैं एक कटोरी बासमती चावल, एक कटोरी चीनी या स्वाद अनुसार, एक बड़े चम्मच देसी घी, दस बारह काजू, दस बारह बादाम, दस बारह किशमिश, एक इंच दालचीनी, एक तेजपत्ता, दो लौंग, दो छोटी इलायची, सात आठ काली मिर्च, केवड़ा एसेंस, दो इंच लंबा कटा गोला, यलो फूड कलर या हल्दी या केसर भी ले सकते हैं। चावल को हमने अच्छे से धोकर आधा घंटा पानी में भिगो दिया था। अब पानी से निकालेंगे। कुकर में घी डालेंगे। घी के मेल्ट होने पर बादाम डालेंगे। बादाम के हाफ फ्राई होने पर काजू डालेंगे। काजू के हाफ फ्राई होने पर कटा हुआ गोला डालेंगे। काजू, बादाम और गोले को ब्राउन होने पर निकालेंगे। अब कुकर में छोटी इलायची, दालचीनी, लौंग, काली मिर्च और तेज़पत्ता डालेंगे। अब पानी निकले हुए चावल डालेंगे। मीडियम फ्लेम पर चावल को दो तीन मिनट तक भूनेंगे। अब चावल में फूड कलर या हल्दी डालेंगे और इसे अच्छे से हिलाएँगे ताकि चावल टूटे ना। चावल में दो कटोरी पानी डालेंगे। एक पिंच नमक डालेंगे ताकि मीठा बैलेंस रहे। करछी से चलाएँगे। कुकर का ढक्कन बंद करेंगे। एक विसिल आने के बाद गैस की फ्लेम ऑफ करेंगे। कुकर ठंडा होने पर कुकर को खोलकर देखते हैं। चावल हमारे अच्छे से बन गए हैं। अब चावल में चीनी ऐड करेंगे। गैस की फ्लेम लो रखेंगे। थोड़े कटे हुए ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। हल्के हाथों से चावल और चीनी को अच्छे से चलाएँगे।
चावल का पानी सूखने के बाद चावल में चार पांच ड्रॉप्स केवड़ा एसेंस डालेंगे। हमारे पीले मीठे चावल बनकर तैयार हैं। अब इसे एक ट्रे में सर्व करेंगे। ऊपर से ड्राई फ्रूट्स और चेरी से गार्निश करेंगे।
अगर आपको हमारी recipe पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद एंड बाय बाय।